हाई गाईज, वेलकम डू फाउंडेशन कॉलेज, कैसे हैं आप सब? वेदिक मैट का यह है वीडियो नंबर 14, जहाँ पे हम मल्टिप्लिकेशन सीखेंगे 50 से, यानि कि 50 से कितने भी डिजिट का नंबर हो, उसको अपने लोग मल्टिप्लाई करना सीखेंगे बहुत आसान तरीके से, इस वीडियो को देखने के बाद आपका जो एडियोज अप्लोड कर चुके हैं, जिसे जा के आप देख सकते हैं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स मन लिख है, वहाँ से आप प्लेइलिस्ट एसस कर सकते हैं, हमारे चैनल पर काफी जारी वीडियो आ चुकी है, हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और प्लेइलिस्ट जरूर देखें चले साट करते हैं multiplication by 50 in 5 seconds अब 50 से multiplication कैसे करेंगे इससे पहले अपने लोगों ने 50 से divide की जो method वो अपने लोगों ने देखा हुआ है तो उसको अगर आप लोगों ने नहीं देखा है तो उसको भी आप देख सकते हैं तो 50 से आज हम हमेशा की तरह इस बार भी हमारे पास 2 step formula है यानि कि step हमारे पास कितने है जिसमें से सबसे पहला step क्या है जो भी हमारा सबसे पहला step है उसमें अपने लोग half करेंगे number को यानि कि half the number and second में क्या करेंगे अपने लोग multiply the number okay multiply the number अब अभी नहीं समझ में आ रहा हूँ चलो एक example लेकर देखते हैं कोई भी number उठाओ एक आसान सब सबसे पहले number उठाते हैं समझने के लिए ताकि आपको समझने में थोड़ी सी असानी हूँ हम लोग number उठाते हैं जैसे कि कोई भी number उठाओ 86 into 50 करो 86 into 50 जब आप करोगे तो क्या आपका answer आने वाला है तो सबसे पहले जो iggersamba वह क्या है सबसे पहले जो भी number है उसको half तो हमारे पास नंबर है 86 पहला step जो भी नंबर है उसको half करो याने कि 86 divided by 2 टो हमारे पास अंसर आरहा है 43 अब दूसरा step क्याता है कि जो भी हमारे पास नंबर है याने शानी क्वीन खर दो 100 कर दो या inhaleप गर देरेक्ट क्रॉस चेक करके देखते हैं कालकुलेटर से तो 86 x 50 हमारा अंसर आ रहा है 4300 बिल्कुल सेम अंसर आया हुआ अब इसी तरीके से कितने भी डिजेट का नंबर हो उसको आप कर सकते हैं के बल दो स्टेप में दूसरा को एक्जामपल ले लो दूसरा एक्जामपल ले लो चोरो कोई नंबर ले लो 4 डिजेट का अपने लोगों ने नमब लिया 6573 ये अपने लोगों ने नमब लिया इसको 50 से multiply करना है multiply करने के लिए सबसे पहला number कि इसको half कर लो यानि कि 6573 divide by 2 करेंगे तो हमारे पास number निकल के आएगा इसको 2 से divide करोगे तो ये आजाएगा हमारे पास 1 करी लगा 1 ये हो जाएगा हमारे पास 8 करी लगा 1 7 और ये हो जाएगा हमारे पास 7 और ये करी लगा हमारे पास 8 और ये हो जाएगा हमारे पास ओ स्वारी गलत हो गया यार स्वारी पीछे से कर दिया 3 आएगा यहाँ पे फिर यहाँ पे आएगा हमारे पास 2, उसके बाद आएगा हमारे पास 8, उसके बाद आएगा हमारे पास 6.5, यह हमारा अंसर आ रहा है तो इसको जब divide करोगे 2 से तो हमारे पास यह अंसर आएगा, 328.5, अब देखो यहाँ पे अपने लोग जब 100 से direct multiply कर रहे थे तो यहाँ पे डारेक्ट लिख देते हैं कोई दिक्कत नहीं होते हैं लेकिन जिनको दिक्कत है उनके लिए 100 से मल्टिप्लाई करना जरूरी है 3286.5 इंटू जब 100 करोगे तो इसको जब 100 से इंटू करोगे तो पॉइंट सिफ्ट हो जाएगा और हमारा अंसर आजाएगा 3286.50 यह हमारा अंसर आने वाल है इसको एक बार क्रॉस चेक करके देख लेते हैं 6573.50 इसे मंसर आ रहा है अब इसी तरीके से एक और नंबर ले लो चलो एक कोई 7 डिजिट नंबर लेते हैं थोड़ा सा लेवल इंक्रीज करते हैं 7 डिजिट नंबर लेते हैं कोई भी है रिंडम 9 लेलो 7 लेलो 2 लेलो 3 4 5 8 7 कितना हो 1 2 3 4 5 6 7 8 डिजिट नंबर है इसको multiply करना है 50 से अब अगर देखो कि normal method से करने जाओगे तो काफे ज़्यादा दिक्कत आएगी आपको लेकिन इस method से क्या करना है सबसे पहले क्या करना है इसको half करोगे तो 2 से जब divide करोगे तो हमारे पास अंसर आएगा इसका 9 है तो यहाँ पर आजाएगा हमारे पास 4 यहाँ पर आएगा 8 यहाँ पर आएगा 6 1 आएगा यहाँ पर 4 2 आएगा फिर यहाँ पर 2 आएगा फिर आएगा हमारे पास 9 और फिर आएगा हमारे पास 7 तो यह हो जाएगा हमारा 3.5 यह आ रहा है अब इसको अपने लोग क्या करेंगे इसको multiply कर देंगे hundred से और जो हमारा answer है वो आ चुका है कितनी आसानी से अपने लोगों ने निकाल लिया हमारा answer आया अब इसको अपने लोग क्रॉस शक करके देखते हैं हमारा पास नमबर है 97234587 into 504861729350 यहाँ पर 7 आना चाहिए तो हाँ यहाँ पर कहाएगा यहाँ आना चाहिए 7 थोड़ा सा गलात हो गया है इसको जब मल्टी इस वाड़ी डिवाइड करेंगे तो यहाँ पर 7 आएगा तो दिवाइड करते टाइम ठोड़ा सा ध्यान रख्येगा हाफ करते टाइम आना तो यहाँ पर क्या था यहाँ पर नाई था तो फोर आगया 7 था तो यहाँ पर वोजागा 16 18 यहाँ पर 13 यहां पर 14 आयगा तो यहाँ पर क्या आजयेगा, समझे, आप देखो, इसी तरीके से काफी सारे हमारे पास G let us है कि जो प्रैक्रेटिस कोशनस है, उनका प्रैक्टिस ऐए उसका पर जो सालूशन घृकर आप कमेंट बॉक्स में बता सकते whilst कोई भी नंबर ले लो अपने लो करने नंबर ले लिया 357 4 x 50 26 x 50 करके देख ले ना एक 3-digit नंबर ले लो 137 x 50 कर ले ना एक लेवल इंक्रीज करते है ना थोड़ा तो एक 7-digit नंबर ले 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 हैं 7-digit में कोई भी नंबर ले लो 1-7-9-5-3-2-1-2-3-4-5-6-7 इसको multiply करके देख ले ना फिफ्टी से इन सभी के जो अंसर है वो आप comment box में बता सकते हैं बाकि अगर आपको कोई doubt है कोई suggestion देना चाहते हैं तो आप वो भी comment box में बता सकते हैं कैसे किया सबसे पहले देखो दो इस्टेप का formula है दो सबसे पहले क्या करना जो भी number है उसको half कर लो उसके बाद मल्टीप्लाई कर दो multiply the number by hundred तो multiply करना है उसको किसे hundred से तो दो step का हमारे पास formula है अब इनी दो दो स्टेप में जो भी हमारे पास 50 से जब अपने लोगों ने डिवाइट करके दिखा था तो उसमें भी अपने लोगों ने दो स्टेप को फार्मूला लिया था उस वीडियो को आप देख सकते हैं इससे पहले वाली वीडियो यानि की लक्षा नंबर 13 होगा त हमारी महनत पसंद आती है हमारी जो वीडियो है वो पसंद आती है तो प्लीज आप इस वीडियो को लाइक कर सकते हैं हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और कमेंट बॉक्स में आपको कोई सजेशन है तो प्लीज आप बता सकते हैं बाकी अगर कोई किसी को जरूत है वैदिक मैद की उसको आप ये वीडियो शेयर भी कर सकते हैं मिलते हैं आप से नेक्स वीडियो में जहाँ पर हम और भी काफी नई सिरीज लेके आएंगे जहाँ पर हम काफी ज्यादा वीडियो कवर करने वाले हैं वैदिक मैद के तो वैदिक मैत का complete course यहां पे हम चला रहा है अब यहां पे अपने लोगों ने काफ़ी सारी वीडियो अप्लोड कर दी है अगर आप चाहें तो हमारे इंस्टाग्राम पे आप हमको फॉलो कर सकते हैं जहां पे आप one to one conversation करके बात कर सकते हैं आपका अगर कोई डाउट है कोई कुछ पूछना चाहता है तो यहां पे आप बात चीत कर सकते हैं मुझसे बलते हैं आप से नेक्स वीडियो में जहां पे हम और भी कई सारी नई वीडियो लाएंगे वाधिक मैत के उपर तिल दन गुडबाए